हमी अब मच्च्य अवतार को कथा मा प्रविश गर देशों एक सत्ती व्रत नाम गरे का राजा थिये जो द्रमिड देश का राजा उनी भगवान का अनन्य वक्त थिये राजा थिये तरब बियान ब्रम्ह मुर्हूत मा उठेर गयरा नदीमा इस्तान गरने आने शुर्य नारायन ले जल चड़ाऊं एक दिन शुर्य नारायन ले जल चड़ाऊं ना बनेर आत्मा जल उठाएको घुन आतको जल्मा सान माझा आएंझा त्योस किने सान माझा आए बहते हैं अभन सबर्चारी दुखने पहुँ घूर्चीय सक्षए कंची keeps you अब ताम माछाले भोलना लागियो, के बनना लागियो, माराज मलाइ न चोडना यो न दीम, मलाइ ठुलटुला माँचा आरले खाय दिन चन, तब बड़ा प्रेम आये चा, होहो, एती सान माँचा कथि राम्र बोलेगो તેકરેમ આમઓ આયૌ છારા કમમઢ ફ્પરેરે તેમિાચેવે કમંડલુમાં રાખી સીરે નારાયનલેય જલ ચડાounો છ चड़ाओनुँछ माराज जल चड़ाई सके पछी कमंडलु बुकेरा घर मा आउनुबू कमंडलु राखनु बातियोर ध्यान गरन लागनुबू साधना मा लागनुबू फेरी कमंडलु बढ़ावाज आये माराज मत एती ठुलो बहें कि यो कमंडलु में आठना छोडे नी अब माराज सत्यव्रत गईरे स्वेर नुँँचा कमंडलु बरिको माचा बागस ओहो एती ठुलो बहें भनेर अतार अतार अली ठुलो बरतन मा पानी बरेरा माचला तेस्मा राखी दिनुँबू रा फेरी जप गरन लागनुँचा द्यान गरन लागनुचा एक छिन पसी फेरी त्यो बरतन बड़ा आवाज आउँचा माराज मत यापनी अटी न यापनी ठुलो बहें नियावे ठावाई सानुब मलाईदू फेरी माराज उठेर अगरेर नुँचा ता बरतन भरी को बग्योशा माच अबचनी संकाला आग्यों तब सत्यव्रात राजाले हाथ ज तिमीली सबै अन्न अरू लियेर सब्तरिशिको साथमा एउटा नौका बनाएर नौकामा सबारुनो तिमीला इमा नौका बिहार गराऊचु बन्नभू तब भग्वान अंतर द्यान होनँच एता ठीक साथ दिन पची सब्तरिशिको साथमा नौकामा सत्यव्रतरा जात यार बासुकी नागले आए रा त्यों नुवकालाई बादे रा मत्च्य को सिंग मा लगे रा बादी दिये रा मत्च्य अवतारुपी भगवान श्री नारायन ले प्रलै काल भरी यहां प्रश्ण उत्तर भहेको छा माराज सत्य ब्रत्र मत्च्य अवतारुपी भगवान नारायन को एई प्रश्ण उत्तर लायनी आमी मत्च्य पुराण बंदे छो रहे यहां एसरी भगवानले मत्च्य रुपमा भगवानले दर्शन दिनों उन्छ बलनुस मत्च्य रुपी नारायन भगवान लेको अगी प्रशंग मा बड़ा संदर प्रशंग चा महाराज मनुका दस्पत्र अरुको प्रशंग चा बने अगी श्री शुक्देव स्वामी एकादसिक महिमा बढ़नन गर्न होंच अगादसिक ब्रत बसन भाजा वाज भॉसन होंचा अब टीबी एड़ेर बसन होंचा जो बहत जन्यानों मुऊछ वहारलाई एकादसिक ब्रत जोई शबेव ब्रत मां उच्छ ब्रत मा नानीव भसी जस्त लेकादसिक मुड़त बसस उसलाई अरू कुनेई पनी बार्त ब्रत बशने जरूरत च्वाने उच्छे ब्रत layman श्तेले जुम ब्रब्रा रश्री बस्ने ब्रत कश रुचे हो बनी आजो बने पनी निरobicो अब अब indict तो बेदेदा बसने Indra once in the United's a बने निर्ज लाँने zostan निर्जल निर्जला बनी को जल न पीकन एदी सक्की इंच बने निर जल बसन एदी सक्की नहीं न बने जल पीर बसन त्योपनी सक्क्य न बने कंदमुल खायर फल्फुल खायर बसन त्योपनी सक्क्य न बने एक शाक अन खायर बसन त्योपनी सक्क्य न बने दुई शाक अन खायर बसन तर ब्रत को अर्थ के रहिछे तर ब्रत को अर्थ खाली पीट बसनु रहिछे तर बन्नो तर आम्रो सोच मा ब्रत बनेगो बोको बसनु बन्ने मात्रे बुजाईश बोगो बसन वनने तो दिन अनी एकादासी बसे को दिन दुई केजी आप दुई केजी केरा एकिलो श्याओ आधी बटलते चीनी अनी के ब्रता वन जत्यों होई न तर ब्रता वने को आमी वित्र विकार अरू शन्नी दस विकार सरे आमी वित्र विकार काम, क्रोध, लोब, मोह, रिश, मत्सर, घमन्ड, अहंकार, द्वेश यो दस विकार अरलाई छोडे रहा एक परबात मामा एक दिन ध्यान लगाउनों त्यों ब्रता वह एकादस्री को ब्रता तर त्यों दिन जती गाली कसे को जिसकी देवा बोक लागे कोंचा पेट मा आनि अरिश मात्रे बढ़ जगे एक दिन बगवान ले छुट्याओ वनेको ब्रता वनेको ब्रता को अर्थ त्यों दिन बगवान को लागे अर्पित गरा त्यों बगवान को निमित्त त्यों दिन भजन गरा दान गरा दर्म गरा तिर्था गरा सात्विक अहारा गर ताकी शरीर मा सुन्दर भाइब्रिशन आउस यहां भगत अमरिष राजा को कथा आउसा जो चई सत्य यूग, त्रिता यूग, द्वापर यूग मा तो अनेक तप यज्या होम होमा दी द्वारा भगवान को आरा धना गरिंत्यो तर कलिउग मा एदी भगवान लाई टेई फल प्राप्त गर न लाई पनी केबल भगवान को नाम लिए मात्रपिक्स रगवान कलिउग मा त्यसमा पनी एकादाशिक जो ब्रत वस्न हुँँँछ जो उच्छ ब्रत शश यो पंद्र दिनमा एक दिन पेट यप इंजिनलाई खाली गर देवने पनी यो इंजिनलाई रेष्ट दिन बने पंद्र दिनमा एक दिन दिनुँँछ थाकि अजर सुस् भिघ्यान्मा, बाईज्यानी गरले रिसवार्च्छ गरदा पंदर दिन्मा एक दिन पेटला रष्ट दिनफुन वने गोच, पंदर दिन्मा, एक दिन्मा, एक दिन्मा एक दिन वने को एक अदस्या होँँच, अबा, आमरे चलंधा के तीज में मनावन उन्चा निए अचा बिसेस नियांत तो देरेई चा अवला काट फांड तीर आज़ा टेलीविजन एरबस्ण में भक्त चा नारू तीज में ब्रतबस्ण होंचे एक दिन अनी खानाचे एक महिन आगाड़ी देखी खाक्को खाई खाको खाई दरखाने दिन मनेरत कालेंडर मात तोके को सानी चाई ना दरखाने दिन मनेरत को सानी कालेंडर मात अब तियो दरखाने दिन मनना एक महिन आगाड़ी दर खाय जस्ते दसें को टिकालाउने दिन मनेरत को से एक महिन आगाड़ी देखी टिकालाउन हुँँच ता उदे ना जे गरेशे लो जो स्थान अरूम गयरा आश्रम अरूषान चेपानया तो लजन गराई दिलिए कोई गरीब दुखी अरूषान तिठाम अरेख एक चाल कोई थी आ उन्हेक शाग का से खाना कमय दिनिः दिलिए विदा बस्त्र दिन पित्रिको नाम्मा बोजन गरावना आवानुच। पहला पहला चलन थियो कि आपना आफंत इस्टमित्राव गरनुपनी पर्षा, सबहला दिनुपनी पर्षा, तर तेस्था वेक्तिको लागी पनी गरनुच। जसले साथ चीके आवस्तेक्षा। अजरको एक साग बोजन ले कसेको प्राड दानेंचा बने, तो ठामा एक दिन भोगो बस्नमन ठुलो कुरोवे, तर यहां अजकाल बिक्री ती अरो देरे आये का सा, ती बिक्री अरलाई छोड़नो पर्षा, आजा अम्मरिष राजा एकादास्षी को ब्रत बस्नुँँँँ ईकादास्षी को ब्रत निर्जला बस्नांचा, रध्वादास्षी को दिन चई ब्रामड region Maori बोजन ग्राएरा मात्रा आफिपान ग्रूंच, द्वादास्षी बनेको ब्रामड region onrare ने दिन, डान ग्रने दिन अजा। रद्वादस्टिक दिन मा ब्रामण बोजन गरावनु उन्थियो एक दिन दुर्बासा नाम वरे को रिशी टुप्लुक्के आई पोगन बयु द्वादस्टिक दिन ब्यान को समय चा बड़ा प्रसन न उन्वो अम्मरिष्ट राजा तब अम्मरिष्ट राजा ले बिन्थी विशावन वोकी प्रभु अजुर मेरु गर्मा ब्रामण बोजन गर दिनु साज दुआ दसी छा उन्चा वन्नुब दुर्बासारी सी जानुबो निस्नान गर्न न अधिमा अम्मरिष्ट राजा ये ती ठुलो परम भग्त उन्वों थेओ कि एक दिन भगवान ले शुदर्शन चफ्रद छोड़ीर जानु बागशी किना भग्त को रक्ष्याको लागे एता दुर्बासारी सी आमना भिलंब भग्त पसी अब तीथी सकीन लागेओ क्ये गरों क्ये गरों बंदा चर्णाम्रित पान गर्नुस बंदी अरु ब्रामनरले तब बगवानला इस्नान गरेको चर्णाम्रित आत्मा लियर पान गर्न लागन भाथियो तेही बेला दुर्वासारिसी टुप्लुक का आई पुमा भायेचा दुर्वासारिसी लाई लागयो कि मलाई भोजन न गराईका न यसले भोजन गरेचु बड़ा क्रोधित बहरत जटा भुईमा पचारन भायेको काल कृत्या नाम गरेको दंती उत्पत्ति बैं काल कृत्या गएर अमरिश राजलाए मार्न वनेर लाग अब तेही समय मा भगवान ले रक्षया गर्न राखेको सुधरसंचक्र काल कृत्या को अंत्या गरेर सुधर्शन एता दुर्वासारी सी को पची पची लागना लागे तब दोडी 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 दुर्वासारी सी पुगनुँँचा का ब्रह्माजी का ब्रह्माजी लाए गयर बन्नुँँचा कि प्रभु मलाय बचावनोस के बटा वन्दा सुधर्शन चक्रवड ब्रमाजी बन्नुब मेरा बसको कुरा चाही नहीं दोडी दोडी गए भगवान संकरजी का बलेनात मलाय बचावनोस के बटा वन्दा सुधर्शन चक्रवड लुँ मवड उने वाला चैना, तो का जाओं वंद उने श्री नारायन का जाओ तब दोडेर दुर्बाशारी सी पुग्नवो श्री नारायन को चरणमा गैर भगवाण स्री नारायन ले वन्नोंच प्रभू, मलाय बचाओनो बन्दा के बटा वन्दुब बगवान ले सुधर्सन चक्रवड़ लू मेरत बसको कुरा चाई ना बन्दुब तब हजुर बन्दा पनी माथी को सत प्रभु म कसको सरण मा जाऊ अब बंदा भगवान वन्नंच अहम भक्त पराधीनु म बंदा पने माचित मिरो भक्त चु ते वहरा मत भक्त को पसना चु बने तिमी मिरोई भक्त को चरण मा जाओ अन्दिनु तेस पसी दुर्वाशारिशी तोडी दोडी गये का उने अम्मरी स्राजा का जैसले एक बर्श सम्मा दुर्वाशारीशी लाई पर खेर बसी एक बर्श पस्छा दुर्वाशारीशी जबाउन हो तब भोजन गराए रघव सुधर्शन चक्र ले स्थान्त बनाए रघव दुरुबशारी शिलाई भोजन गराऊंसान इसता परम शिश्य उनुँँँछ बगवान का परम भक्त उनुँँँँँँच अम्मर इश्य राजा ता इस्ट डिए एकादास्जी को महत्तो बताईयेगो सा। dipl…ृторы जिन हमरोज शरीर को लागी पनिपंद दिन मैं Edinburgh Day Day कर बता में रसात कर, सभी बंद उच बता मनामा इकादास्ची को मौतो को साथ मा आज आमी यो दिप्य कथा को रस्पान गरना पाए का सो जो स्वेम देव घाट धाम हरियार्शित्र मां भगवान राम को कथा कोटी कल्प एक कल्प आई ना कोटी कल्प लगी जाई ना गाई कोटी कल्प संमा गाय वने प्रेशके देगा तेधी शुन्दर कथाःस राम कथा जब राम कथा बसेर स्रमण गरना लागस हो यह आखा बचा आँसो ठुप देग क्रिश्ण कथा श्रमण गरना लागस हो यह ओठ को मुस्कान बंदैयु ने में पस्तो अच्छाम को कथाइस भगवान राम को कथा महा नत यह एक स्लोकमा कथा एक स्लोकमा तर यो कथाला है मक्क्य विश्त्रित रुपमा अजर समक्षिया रागदैची भगवान श्री राम खट्वां का पुत्र थे दिर्गबाव दिर्गबाव का रगु रगु का अज हुए अजth का दस्रत अणिय्य दस्रत को वंग्समा भगवान श्री राम ले जन्मली न वो जिस्ट पुत्र को रुपं मा राजा दस्रत का संतां थे नौ शंतं न वेप्यात पुत्रकामियस्टी यग्य गर्षं्द्राजा दस्त्रत लें। कि यग्यमां , Reynolds पुत्रकाम्यस्टी यग्यवशाल यग्यांसिंद्वलिव दब्रीत्त टीन अटाउ पात्रमां खेर गुथ। तिन और मह座ानीं, कहचल्या केई-केई-शुमित्रा Capupustus पत्ट के ौरी राणी महराज दस्रत का 20 राणीवाई खोवन वनेर थीनोट पात्रमा खीर राखिव संतान थियनन संतानको निमित थीन पात्रमा खीर राखदा एक पात्र चाईं एक पक्षी आयर उडायरली रगाई आ जसको नाम थयों जट्टायो तियो पक्षिले उडारली रगयो एता दुई पात्र मात्र रए ति दुई पात्र मा जुन खीर राखिये गोछा तियो दुई पात्र को खीर तिन राने ले मिलीर खांचन मिलीर पान गर्शन र ति तिन राने को गर्वबट भगवान स्री राम श्री लक्ष्मन, श्री भरत और श्री सत्रुगन को जन्मा उंचा, बलनो स्री राम चंद्र भगवान को, राम चंद्र भगवान जब जन्मली नुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ पकछी मार्ग मां अ ताड़का को उद्धार गरुणौनचौौौौ मरिचीเรา सुवाव को उद्धार गर्न बएो र offend हमाथ heiß लिया को पनी उद्धार गरुणौ ौつ मांथा ह लिया wod यसलै की इंद्र महाराज शल्द biscuit अंतियौ प्राप्त भहे को थिए अहिल्यां ले हाथ जोडेरा पत्थर को वाति भगवान लाई परखीर बसीन निरंतर निरंतर हजारों वर्ष अहिल्यां लाई थाथियो भगवान को चरण एक न एक दिन यो बंजर भुमिमा एक पटक स्पर्श हुना आई पुक्ष जसको कारण मेरो दार हुन्छ भगवान को स्ली चरण मुलाई प्राप्त हुन्छ अहिल्या लाई एक दिन भगवान ते मार्गमा उदे हुन्छ जनकपुर प्रस्थान गर्नको लागी बंजर भुमी छ ते समयमा श्री रामचंद्र माराज लक्ष्मन आनि गुरु विश्वमित्र को साथ मा जादे गर्दा अहिल्या पत्थर भयको पत्थर देखेर वन्णुंच कि प्रभु गुरुदेव यो क्यो विश्वमित्र गुरु वन्णुंच प्रभु यो बंजर भुमी मा युटा चरा वस्न पनी इक्षा गर्दैना अजरुको नेत्र चाई की न ते पत्थर मागवान भगवान वन्णुंच जहां कसाई को नेत्र पुग दैना त्या मेरो पुग दाशा आजा त्यों अहिल्या को पत्थर ला देखेर गईरा चरणले इसपर्ष गर्दिनुंच दिप्यरुक भाहिकी अहिल्या प्रगडवाईरा भगवान ले अफनो धाम प्रस्थान गरावन पुगन भयो जनकपुर भुगन भयो जनकपुर धाम जहां माता सिता उनुँच अमाता सिता भगवान स्री राम ले गमंड थियू कि ये गमंड बंदा मज़ती सुन्धर तकोई जाए नुँच तरह जब माता सिताला पुष्प बाठीका मा दर्शन पाउनुच तब अमंद अटे छा मवंदा सुन्धर पनी अरुकोई जा तब सिता माताला धनोस्तोड यग्यमा बिजेश्टरी प्राप्त गरेर सिता माता संग विवाव हुंच विवाव जह के पस्तात एक बश्च समझनकपुर धाम में श्री राम बगवान बसनुच एक बश्च पस्तात तब अयोध्या प्रस्थान गरनु वयो एता अयोध्या प्रस्थान गरी सके पस्तात राजा दसरतली सुचनु वयचा कि अब मैले मेरो पुत्र रामलाई राजय विशेक गरेर अब भावी राजा के रुपमा गोसुना गरनेशु तब यो संदेश जब मन्थरा अले था पाउंचिन मन्थरा दवडी दवडी गयर कई-कई माताला गयर बन्चिन अरे ती मिले थाचा बोली स्त्री राम को अराजय विशेक गुदेईचा तब माता कई-कई कउशल्य माताले बन्दापनी अनन्य प्रेम गर्थिन श्रे रामलाई तर त्यो दिन जे उंचा बगवान को इक्ष्याले उंचा बगवान ले थापाउन वह की राजय विशेक गवार मर राजा गवार बसे बनेतां बोली रामण को अंत्य कसले गरला सबरी को घरमा गवर जुठु वहर कसले खाई देला त्यसको निमित्त बनाउन वह माता कई-कई-कई-लाई कई-कई माता को बुद्धिमा प्रभेश गराउन वह माया लाई बगवान ले हर कारण को पछाडी आखुलाईने जोड़न वाज आज कई-कई-कई माता को मनमा लालच उपन्न गराउने मन्थरा आफनो पुत्र भरत लाई राजिय विशे कुन पर्ष बनेरा राजा दस्रत समक्षिया राजा दस्रत ले दिनु भहे को बचन लाई आज माता कई-कई-ले बनना लागिन की हजुरले मलाई कुने समयमा दू योटा बर्दान दिन चु भने रा बचन दिनु भहे कुस। त्यो बचन को पालना गरने समय आई सके कुसा एक मेरो पुत्र भरत लाई राजिय विशे कुन पर्यों रा दोस्रों चैंश्री राम लाई बनवास प्रदान करना पर्यों तब राजा दस्रत बड़ा आखा बड़ा असु प्रभागर दिरू न लागन वयों कि आज यो समयमा बोली राजिय विशेक गरने समय चाहा आज तिम यस्त वचन न लगाऊ वनेर अनेक प्रयत नले सम्झाउंदा पनी कई-कई माता मानन वयों अस दुस्त दीन श्रीरामचंड्र लक्षमांजी माहराज रा माता सिता बनप्रस्थान गरनों न शाट बनप्रस्थान गरी सके पस्ताग्याना बन अनेक उच्छ्ठाव ऐाई पर्षन रा माता सिता आ को हरनों चाहा न Minutenलता MR शेत्आको चाया मात्र हरन गरशक्रणाइश टररक्षा लागे घञेश लें आमी इस टेग सेन Нिमातास अगनि परिक्षा दीमगा समास मौ छ॥कल ऑनीस एतर wann油 अगनी संग ने रखनु गात्यों चाया सिता मात्र रामडले अरन कर लगुँगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगुगु बिवा उनवन्दा पहिली बाली का कुरूप मा जब थिन तिये समय मा एक सुक ले योट शुगाले आफनी पत्नी लाए राम कथा सुनाओ दे रेच राम कथा सुनाओ दे करदा गर्वेणी थिन ति सुक की पत्नी गर्वेणी थिन कथा सुनाओ दे तियो रात परियो रात बए पसी रात्री को समय मा सिता माताले जीद गर्वेणी थिमी जुन राम कथा सुनाओ दे शो तिया बए कि पात्र सिता बने को मई हूँ तियो कथा मलाई अजय सुनाओ बन्दा आजय साच परिशक्यों बोली सुनाओ दे शुकले तिमीले मला अजय सुनाओ दे परश बने रा तियो सुकलाई लिये रा घरमा लिये रावन वसी ता माता रात बरी राम कथा स्रमण गर्वेणी बोली पल्ट जब सुकलाई पुरि ते रसुक्ले स्त्राब दियो सिता मातालाई जसरी गरवती अवस्थामा मेरी पत्निलाई विछोड़ गरायो तीमिले तीमी पने गरवती अवस्थामा आपनों पती संग विछोड़ुनों परुस्थ भनेर स्त्राब प्रदान गरे तब स्त्राब प्राप्त वैसागे पस्त् आपको कारण माता सिताले फेर ये पुन गर्वती अवस्थामा बन प्रस्थान गर्णु करें तर जे उंच भगवान को अरिक्ष्या ले उंच आज भगवान आगर्श पुरुष को चरित्र प्रदान गर्णावनु बहे को सा धरादाम्ना कुनेह न कुनेह कारण बिना भगवानले कुनेह पनी कर्म गर्णुबःको साइवन आम्रो सबाब भगवान समस्तुल 间जा गर्णे क् άλλगर्णे क्वान आवी तेस्तो कर्णुबळी आमीले जेकीन गर्ना नाहूने भगवान लेट व Gesetz यो कर्णुबू神 С्ट पुल निटीट। भागवान बुलिगा ब באकतारों सब्सक्तों अशेट हैं जन्य चुत प्रिशाद। भागवां थो पार्णौूंश पाता भागवान पर आघाई ने हुआ , भागवान सं प्रोर्साद क्यों अधिवान मात्र हो त्यों टावाना मात्र हो बयुए और जश्त गरना ओक्षक तिस्ते गरनाविए हमिसांग का सामर्थ यहां मिलें तुच्छ मानव आमी सवाण बुद्धिशां अमी संग चेतना कम छ अनि तीस्ना बने आमि भगवान संग आफ ले तुलना गर्शो जो ब्रह्माणड को अधिपती हुनों छ अनन्त कोटी ब्रह्मा को अधिपती संग आमि आफ ले तुलना गरने आमि कती मुर्गों तो यहां आज भगवान राम को कथा जो अजारों लाखों वर्ष शम्म गाउंदा पनी सकिन्न रा अंत्यमा भगवान ले संपूर आफना अयध्यावासी भक्तवर को साथ मा साकेत धाम जानने उन्छा उना तक भगवान भक्तको निमीत्त यो धरतिमा आन उन्हाई्श SUS भगवाणले दुस्त को उदधार गरनं लाएतना एक संकल्पन नहें काफी उंसा भगवाण लोगद्रकवान ? तरह भकदलत बरी देजिए पार्चन दिना को लागी भगवाण यो धर ધाम मा आऊनु भाधो श można साव palms को सब्दॡ़नी पुर्भजन्म मा राजा की पत्नी थिन अत्यंत परम सुन्दरी राजा की पत्नी परम सुन्दरी उत्च कूल खांदान की एकप पतिको साथ मा काशी बनारस इंत बनेर स्री राम संग थियो रात्री को समय थियो बजन किर्टन गरदे थि उनलाई पने बजन किर्टन गाउन एक्षिया जागियो रहा गयरा किर्टन गरे को स्थान मा गयरा बसे रा किर्पन गरना लागे राजाले जब यो दृष्य देखे गयरा बने सन कि अरे तिमी महारानी भयर आपनी तीमी भुईमा वसर भगवान को वजन गर देशो आमरो कुल खान्दान ले दिदेए न तीमी या वसर वजन गरने न तीमी इरी आड़ा यावड़ अब राजा को आदेश उनले पालन गरिन उनी लीर गए रात्री को समय मा उनले बड़ा चिंता बहुत तब गंगा को तटमा आइन हात्मा जल्लिये रा संकल्पगरिन के संकल्पगरिन मने हे प्रभू आजा मला यो कुल खान्दान ले अजुर को नाम लिन दिये न आजा मला यो रूपले अजुर को नाम दिल्लिन दिये न बने मला यो धन संपत्ति इज्जत कुल खान्दान के पनी चाहे दे आर्को जन्ममा मलाई नीच फूल खान्दानम जन्मदिनु ताकी कसे लेपरी मलाई आसं पर्षपनिन नगरोश ELMualandaet यो जन्मम ऐती सुंतरड़ी बनावनों वाचनि अर्को जन्ममा कुरूप बनाई रहे जन्मदिनु ताकी कसे लेपरी बिवाने नगरोश तब हात्मा जल्ड अर संकल्प गरेरा प्राड त्या करीन राणीले बियान वयो राजाले रानी को त्या बृतक सरीर्त बेटे तर राणीले प्राप्त गरेना अरको जन्ममा तिने सवर कुलमा जन्मलियेरा सवरी वन्न पुगिन जो बगवान को अनन्य भक्त वैर रहन लागिन घर छोड़े रह गईन कुटी माँ अब तेती विला कुटी माँ सबै पण्ण वसने गुरुकुल का विद्यार्थी मात्र वसते उनी सबर जात की कसली सपर्षा गरना दिदैनां कसली छुना दिदैनां तरह उनको कर्म कस्त थीवने जब सबी सुकला गर थे तब समीधा जो अवन गरनों समीधा असा समीधालाई बाह देर सबैं को द्वार द्वार मा लगरे छुड़े देन दीन रात्र "' द्री को समया ay अभियान सवयले चक्वीत वहरे एर्थियो कसले ले आयरे राखी दियो समीरा एक दिन मतंग नाम गरे का रिशी जो सवरी का गुरु नून छ उनेको आश्रम मा सवरीला आश्त्रय मिलदछ उनले अनन्य सेवा गर्षिन जब रिशी मनी यो दरा दाम छोले र परम दाम उनलागन वो तब सवरीला आई बन्नाँच सवरी भगवान को दर्शन गर्न भगत पैदल चड़े र काका पुग दसन्द भच्चारों बर्ष परखायम बस्चंतर तिम्रो घरमा भगवान खाली खुट्टा पैदल चल्दई चल्दई तिम्रो दर्शन गर्न आउनच अब सवरी गुरु वाणी एक पट्रक गुरु ले जब बोल दिनुवएओ तो रिदे मैसरीलीन जुन दिन जुन समय गुरु देवलेओ बचन बोलनुवएओ ते दिन देखी भगवान कुंदिन आउनच तिमन भईन गुरु देवलेओ तर ते दिन देखी पुष्प आम लाई बनेर राखने अमिलो समने फाल दिन प्रती दिन एक दिन अईन प्रती दिन असी वर्ष कुरी सके पची भगवान एक दिन लक्ष्मन जी को साथ मा सवरी को घरमा ते जुठो बहर पान गर्न बने राइपुण आशा जब सवरी ले बगवान को चरण बिंद को दर भोग लागन उस भनेर वित्र राखे को जुठो वयर ले आर बिन लागिन ते वयर भगवान नीचो माने राज़ पान गर्देव उन्छा अबग समय बयकिसा भगवान स्रिकृष्ण जन्म उत्सब को आज भगवान कृष्ण को इस दरा धाम मा जन्म प्रगड उत्सब आम पुत्र कंसलेस प्रथिवी मा बढ़ा अत्याचार दुराचार गर्न लागे तव त्यो कस्टलाई सहन नस्सकेर प्रथिवी माता गोव माता को रूप धारन गरेर ब्रह्म लुक मा पुगनोंस गयर ब्रह्म देवलाई बिनम्र अनुरोद गर्न लागन प्रभु गिरिसर सि बहार नहीं मोही जस मोही गरुव एक परद्रोही यानि कि मला इठुल ठुला पाहाड परवत श्रिंखला हिमाल यो केपनी बहार लाग देना तर एक परद्रोही जन्मिय बने चाहिं मस्त हनेई सक्दिन वन्ना पृतिवी माता रहा आज गोव माता को रूप धारन गरेर आ आएक श्रु वन्नुन्सा प्रभू प्रभू समक्ष बिंती विशाउन वने भसी सवयले वन्चन तेस भगवान ला यहीं पुकाराऊं कि नवने भगवान हरी व्यापक सरवत्रसमाना प्रेम ते प्रगट होए में लूप वन्नुन्छ गत्र ह Speech Treeअवत्रत्रत्र्षि कि अब अम ब्रिज मंडल मा ब्रिंदावन धाम मा जन्मली देशु रते कंशको द्वार मा बशुदेव रदेवकी को घर मा अस्टम लाल वनेर आउ देशु कंशको दार गर देशु चिंदा नगर वनेर वन्नोंचर संपून रिषी गंड तेत्तिस कोटी देवी दिवता सवैला वन्नोंचर तिम्यरूपनी ऐले मनुष्य वनेर जाने अवसर प्राप्त वहेगो सा जाउ गईर ब्रिंदावन धाम्मा ब्रिक्ष्य वनेर वसा कोई मोर बनेर बसा कोई बानर बनेर बसा बनेर पोठावनोंच तब सब इप्रशन बईर गये ता कंसले बशुदेवलाई बुलाएर आफनी बईनी देवकी को बिवागर दीन चन बिवागरे र पुरियाउन बनेर जान लागदा तेई समयम आकास वाडि उंचरे कंस जुन पुरियाउन जान देचस तेई बईनीको आठों गर्व तेरो काल बनेर आउने सब जब आकास बाडि बयो कंस बड़ा क्रोधित बहरा गयरा देवकी को सिर्मा समातेर भुहिमा पचार न लागयो तेरो अस्टम संतानले मला येदी मार्श वने तलाईनी आज सक्काउंच व तेरे वंतिय कर देंचा आज को पती वसुदेव पतनीको रक्षा needs सेमान फैक अण पती पती और आज पतनीको रक्ष्याको लाग्या होसन। रचरण मा परसन कंगसा को वनचन। महाराज, हजूर लाए मेरी पतनी देवकी, हज south ki, बैनी देवकी संग दर है न, एस स्पट जंमिने 8,7 संग भय हो। यसर्थ जती जती संतान जन्मिन जन तेती तेती हजर को हात्मा मरपण गर नेशुँ इसलाई प्राण दान गर नुस्वने पसी तव कंसले बैनी देवकीर वसुदेव लाई आफने कारगार मा लगेर बंदी बनायर राखिए। रांत्य गरे पसी सातों संतान को रूप मा बलराम जीले याने की सेस नाग जीले बननों भाईशा की प्रभू ए नाराइट जब अजुर राम बनेर जानेव मा लक्ष्मन बनेर गए लक्षी माता सिता बनेर जानुव। तड़ अब चाहिं अजॉर क्रिष्ण बनेर जाना दां मा अजॉर को दाजु बलराम बनना चाहन्सु। रण और को इवड शर्ता सो मा पनी देवकी के गर्वड जन्मलीना चाहन्सु। अब भगवानले पैली बलराम लाइद देवकी को गर्बमा पठाउनोंच अब देवकी को गर्वबड जन्मा बय बलराम को बने कृष्ण जन्मा ने उदेई न किना बने बडा क्रोधी तुनुंच रिशा आउनोंच जन्मी नेवितिका कंसा उदार गर्दिनोंच बुरू यू घर्वबड कर्षं गरेर रोहिनीको गर्वमा सार्श लुणेयर फेरी रोहिनीको गर्वमा सार नहोंच इंच रहेता कोई खवर उँच्छा कि सातों गर्वा गर्वमा नस्टव जोवनेवा नहिए अफetag लुएषर प्रसन्न भाईर अती खुशी भाईर रांचा कि नमने जन्मली ये पसिपने उसले मर्नु नहीं थियो अब आठो संतान को पालोचा आठो संतान जन्मिने समय उनहीं लागयो कंसको पनी बुद्धी अब रामर उनला किनानी बगवान को आगमन तेसे उदैना उसको सोच पनी परिवर्दन उननला अघयो उता नंते आउनमा नंतमोल मा नंतबावा को घरमा के रिषिमुनि यह आऊँसन राहा दन्नत् प्रणाम गरने नंट बजो नंद बावाले रिषिमुनी ले बचन पुट्रवान भाव राे a उता एता समय बित्ते गयो, अब भगवान को यस धराधामा आगमन होने समय भयो, इस सम्पून देवतारु आयरा आज गर्विश्थिति गर्चना आउनू सामी पनी, गर्विश्थिति गर्दे भगवान ले यो धराधामा आमंत्रन गरों। तब विश्थारे भाध्रको मैना आयो, अस्टमी तिथि आयो, कृष्ण पक्षि आयो, रोहिनी नक्षित्र आयो, सबै गर्वारु अनुकुल उनलागे बुदवारको दीन आयो, रात्रीको समय मा देवकी मातालाई स्वपन जस्तो न भुती भयो सा, तर बसुदेव माराज स सवय थाच, तर देवकी मातालाई स्वपन जस्तो न भुती भयो, भगवान ससरीर आयो रायर, बसुदेव माराज ले वननोंच, अब मा केश्यन माने सानो बालक कुरुप मा प्रगडु दैशु, अब मा प्रगडु न साथ, मलाई लीर, तिमी नंद गाउमा, नंद महलमा जानो रत्या जन्मीय किसान इबाली कालाई ले र, या उनो केश्यन मा सवय अनुकुलो ने सावने र, बताऊनो लागी सके पस्तात, आज भगवान स्रीहरी स्वयम, भगवान स्रीहरी स्वयम सानो बालरुप मा, कृष्णा चंद्र भगवान कुरुप मा यो धरा धामा याजिक करनें आनके देशल्टों करना रात्रीको बारा बजेको समय मां भागवान यो दरा दाम्मा उनुवा वोल्नुस क्रिष्णकन अलावन को आनंद दद गिन्द भागवान को जाजिवान सानो बालु रुपमा जन्मली देवनोंसा लेर आज बसुदेव महाराज सानो बालक ला लेर नंद महल तर्भ प्रुस्थान गर्देव नुँछ नंद महल माजब थावयो सानो बालक को जन्म बएगो सा तब तर्भ नंद धर्म आज आनंद को बड़ा उचब उदेश बारी उचब जियन गुरु चंद्रकांद जीवला अरुपित गर्ना चाहन सुद्ध पस्थाम्यारती तर्भ प्रस्थान गर्देश नुँट